तो आइए हम बात करते हैं गुरु के नुस्खे की। आज दिन है गुरुवार। गुरुवार दिन बड़ा महत्वपूर्ण होता है, खासतौर से जो देवगुरु बृहस्पति हैं उनके नाम पर आज का दिन बृहस्पति पड़ा। अपने सनातन धर्म में बृहस्पति का बहुत महत्व है। यदि आप कोई भी पूजा पाठ करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहता है। और इसमें जो बृहस्पति की भूमिका होती है, चूंकि देवताओं के गुरु हैं, अगर आपकी कुंडली खराब है और बृहस्पति अच्छा हो तो आप काफ़ी अच्छा कर सकते हैं, प्रगति कर सकते हैं। शादी विवाह के लिए अच्छा है, कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय ले सकते हैं। तो बृहस्पति को आप कैसे ठीक करें ताकि आपका हेल्थ ठीक रहे, वेल्थ ठीक रहे, प्रगति हो, शादी विवाह की परेशानियां दूर हों। तो आज के दिन आपको कुछ छोटे-छोटे उपाय करेंगे, बताएंगे, अगर वो करते हैं तो आपके जीवन में होने वाली परेशानियां दूर होंगी। यदि बृहस्पति ग्रह के नाते पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लग रहा है तो आप क्या करें कि प्रत्येक बृहस्पतिवार के दिन बंदरों को केला खिलाइए या हल्दी की गांठ अपने पर्स में रखिए। बृहस्पतिवार के दिन क्या करें कि केले के वृक्ष पर आप चना, चावल और गुड़ डाल के उसकी पूजा करें। ओम विष्णुवे नमः इस मंत्र का जप करें। आपको लगता है हेल्थ को लेकर के चिंतित है, परेशान है, तो नहाते समय हल्दी एक चुटकी डाल करके आप पानी में स्नान करें, देखेंगे कि आपका स्वास्थ्य उत्तम होगा। बृहस्पतिवार के दिन पीले रंग का वस्त्र धारण करना अच्छा रहेगा। तो देखा जाए छोटे-छोटे अगर आप उपाय करते हैं तो आपका बृहस्पति ग्रह अच्छा होगा, आपके लिए बेहतर होगा। और शादी विवाह में अगर लगता है कि मैरिड लाइफ दिक्कत हो रही है, परेशानी आ रही है, दाम्पत्य जीवन में कटुता आ रही है, तो आप भगवान बृहस्पति देव की आराधना करें, जो देवताओं के गुरु हैं, उनकी पूजा करने से आपकी सारी समस्याएं समाधान होगी। अगर शादी के लिए कहीं एफर्ट कर रहे हैं तो उसमें क्या करें कि जब जाना है तो हल्दी की एक गांठ जरूर लेके जाएं ताकि आपके लिए अच्छा रहेगा। अपने तिजोरी में हल्दी, धनिया और चावल को पीले रंग में रंग करके पीले रंग की पोटली में बांध के अपने तिजोरी में रख दीजिए, आपकी आर्थिक स्थिति बहुत सुदृढ़ हो जाएगी। ऐसा करना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। भाग्य गुरु कार्यक्रम में बस आज इतना ही। फिर हम आपसे कल इसी समय इसी वक्त मिलेंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। आप देखते रहे न्यूज स्टेट उत्तर प्रदेश उत्तराखंड। नमस्कार। आइए हम बात करते हैं गुरु के नुस्खे की। आज दिन है गुरुवार। गुरुवार दिन बड़ा महत्वपूर्ण होता है, खासतौर से जो देवगुरु बृहस्पति हैं उनके नाम पर आज का दिन बृहस्पति पड़ा।
अपने सनातन धर्म में बृहस्पति का बहुत महत्व है। यदि आप कोई भी पूजा पाठ करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहता है। और इसमें जो बृहस्पति की भूमिका होती है, चूंकि देवताओं के गुरु हैं, अगर आपकी कुंडली खराब है और बृहस्पति अच्छा हो तो आप काफ़ी अच्छा कर सकते हैं, प्रगति कर सकते हैं। शादी विवाह के लिए अच्छा है, कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय ले सकते हैं। तो बृहस्पति को आप कैसे ठीक करें ताकि आपका हेल्थ ठीक रहे, वेल्थ ठीक रहे, प्रगति हो, शादी विवाह की परेशानियां दूर हों। तो आज के दिन आपको कुछ छोटे-छोटे उपाय करेंगे, बताएंगे, अगर वो करते हैं तो आपके जीवन में होने वाली परेशानियां दूर होंगी। यदि बृहस्पति ग्रह के नाते पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लग रहा है तो आप क्या करें कि प्रत्येक बृहस्पतिवार के दिन मंदिरों को केला खिलाइए या हल्दी की गांठ अपने पर्स में रखिए। बृहस्पतिवार के दिन क्या करें कि केले के वृक्ष पर आप चना, चावल और गुड़ डाल के उसकी पूजा करें। ओम विष्णुवे नमः इस मंत्र का जप करें। आपको लगता है हेल्थ को लेकर के चिंतित है, परेशान है, तो नहाते समय हल्दी एक चुटकी डाल करके आप पानी में स्नान करें, देखेंगे कि आपका स्वास्थ्य उत्तम होगा। बृहस्पतिवार के दिन पीले रंग का वस्त्र धारण करना अच्छा रहेगा। तो देखा जाए छोटे-छोटे अगर आप उपाय करते हैं तो आपका बृहस्पति ग्रह अच्छा होगा, आपके लिए बेहतर होगा। और शादी विवाह में अगर लगता है कि मैरिड लाइफ दिक्कत हो रही है, परेशानी आ रही है, दाम्पत्य जीवन में कटुता आ रही है, तो आप भगवान बृहस्पति देव की आराधना करें, जो देवताओं के गुरु हैं, उनकी पूजा करने से आपकी सारी समस्याएं समाधान होगी। अगर शादी के लिए कहीं एफर्ट कर रहे हैं तो उसमें क्या करें कि जब जाना है तो हल्दी की एक गांठ जरूर लेके जाएं ताकि आपके लिए अच्छा रहेगा। अपने तिजोरी में हल्दी, धनिया और चावल को पीले रंग में रंग करके पीले रंग की पोटली में बांध के अपने तिजोरी में रख दीजिए, आपकी आर्थिक स्थिति बहुत सुदृढ़ हो जाएगी। ऐसा करना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। भाग्य गुरु कार्यक्रम में बस आज इतना ही। फिर हम आपसे कल इसी समय इसी वक्त मिलेंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। आप देखते रहे न्यूज़ स्टेट उत्तर प्रदेश उत्तराखंड। नमस्कार।